Hello students, welcome to my class. आज हम लोग वर्ग संरचना में परिवर्तन चैप्टर पढ़ रहे हैं, जिसमें पिछले क्लास में हमने ग्रामीण वर्ग संरचना में क्या परिवर्तन हुआ इसके बारे में देखा और अब उदारीकरण के फलस्वरूप किस तरह भारतीय सामाजिक संरचना में परिवर्तन हो रहे हैं और किस प्रकार नगरीय वर्ग संरचना में परिवर्तन हुए हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं नगरीय वर्ग संरचना या अर्बन क्लास स्ट्रक्चर। परंपरागत रूप से नगरों में तीन प्रमुख वर्ग पाए जाते थे। पहला था पूंजीपतियों का उच्च आर्थिक वर्ग, अर्थात ऐसा वर्ग जिसके पास संपत्ति का अधिक से अधिक भाग होता था। इन्हें हम हायर क्लास कहते हैं या हाई सोसाइटी के लोग कहते हैं। दूसरा है मध्यम आर्थिक वर्ग या मिडिल क्लास। ये वैसे लोग होते हैं जो अपने जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ कुछ संपत्ति भी भविष्य के लिए संचित करते हैं, चाहे वो भूमि के रूप में हो या किसी और रूप में हो या उनका बैंक बैलेंस हो। और तीसरा वर्ग था शारीरिक श्रम पर आधारित निम्न आर्थिक वर्ग। ये वर्ग के लोग जो होते हैं वो हैंड टू माउथ होते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि जब अपने शारीरिक श्रम के बल पर वो जो भी कमाते हैं उनसे वो अपने जीवन की न्यूनतम आवश्यकताओं की ही पूर्ति कर पाते हैं। उनके पास किसी भी प्रकार का धन या संपत्ति संचित नहीं होता है। तो मुख्य रूप से तीन ही तरह के वर्ग पाए जाते थे, उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग और निम्न वर्ग। लेकिन स्वतंत्रता के बाद जब औद्योगिकरण तथा आधुनिकीकरण के प्रभाव में तेज़ी से वृद्धि हुई, तब नगरों की वर्ग संरचना में भी दो नए वर्ग का प्रादुर्भाव हुआ।
पहला वर्ग है व्यावसायिक अभिजात्य वर्ग या प्रोफेशनल्स एलिट क्लास और दूसरा है नव मध्यम वर्ग या न्यू मिडिल क्लास। तो सबसे पहले हम देखें कि व्यावसायिक अभिजात वर्ग या प्रोफेशनल्स एलिट क्लास किस तरह के लोग हैं। व्यावसायिक अभिजात वर्ग का तात्पर्य ऐसे वर्ग से है जिसमें प्रौद्योगिक ज्ञान, प्रबंध और वित्तीय मामलों की विशेष कुशलता होती है। अपने क्षेत्र में एक विशेष ज्ञान और अनुभव के फलस्वरूप ऐसे लोगों की मांग विश्व के विभिन्न देशों में बढ़ने से इनकी आर्थिक परिस्थिति बहुत तेज़ी से ऊपर उठने लगी। उद्योगों के मालिक नहीं होने के बाद भी अपनी प्रतिभा और योग्यता के कारण सरकार की नीतियाँ इस वर्ग से प्रभावित होने लगी। इस प्रकार व्यावसायिक अभिजात वर्ग औद्योगिकरण, उदारीकरण तथा भूमंडलीकरण जैसी प्रक्रियाओं का ही परिणाम है। व्यावसायिक अभिजात वर्ग की सबसे बड़ी शक्ति उसकी प्रतिभा और योग्यता है। Doctors, engineers, manager, finance officer, actor, writer, player और एडवोकेट ये अपनी योग्यता से करोड़ों रुपए की वार्षिक आय प्राप्त कर लेते हैं और इन्हीं तरह के लोगों को व्यावसायिक अभिजात वर्ग या प्रोफेशनल्स एलिट क्लास कहा जाता है। नगरीय वर्ग संरचना में दूसरा नया वर्ग जो का प्रादुर्भाव जो हुआ, उसे न्यू मिडिल क्लास या नव मध्यम वर्ग कहते हैं। ये नगरों के परंपरागत मध्यम वर्ग में जो लोग चिकित्सा, शिक्षा, प्रौद्योगिकी, वित्तीय प्रबंध के क्षेत्र में उच्च ज्ञान प्राप्त करके मध्यम वर्ग तथा उच्च वर्ग के कड़ी के रूप में कार्य करने लगे, उन्हें ही नव मध्यम वर्ग कहा जाने लगा। तो नव मध्यम वर्ग कौन सा हुआ? जो उच्च वर्ग और मध्यम वर्ग के बीच में एक कड़ी के रूप में काम करने लगा, जो ज़्यादा एजुकेटेड था और हर क्षेत्र में कुशलता और ज्ञान प्राप्त करने लगा था। ये वर्ग जो है वो नव मध्यम वर्ग कहलाया।
तो नौ मध्यम वर्ग के के लोग जो हैं, उनका आचरण आचरण जो है पश्चिमी ढंग से स्वतंत्र व्यवहार करना, सामाजिक आर्थिक जागरूकता इनके अंदर होती है, उपभोक्तावादी संस्कृति, प्रदर्शनवाद तथा परिवर्तन के प्रति विशेष लगाव इस वर्ग की मुख्य विशेषता होती है। तो इस प्रकार हम देखें कि भारत में किस तरह वर्ग संरचना में परिवर्तन आया। वास्तविकता यह है कि जब भी कोई समाज परिवर्तन की दौर से गुजर रहा होता है तो समाज की वर्ग संरचना भी बदलने लगती है। भारत में औद्योगिकरण, पश्चिमीकरण, आधुनिकीकरण तथा उदारीकरण के फलस्वरूप नगरीय और ग्रामीण जीवन में नए नए वर्गों का प्रादुर्भाव होना परिवर्तन की प्रक्रिया का ही एक हिस्सा है। इस रूप में नए वर्गों की विशेषताओं को सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन के एक परिणाम के रूप में देखना ही उचित है। तो आज हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हुआ, वर्ग संरचना में परिवर्तन। अगले क्लास में हम इससे संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर करेंगे। अगले क्लास में मिलते हैं। धन्यवाद।